कुछ चीजे दलगत राजनीती से उपर होती हैं और महिलाओं का सशक्ती करण और भागिदारी मुझे लगा था उसमें से एक है मैं आज इस देश की एक महिला होने के नाते बोलना चाहती हूँ एक वो महिला जो नौकरी करती थी और फिर लगा कि सारवजनिक जीवन में बदलाओं का सबसे सशक्त माध्यम है राजनीती से जुड़ जाना ऐसा इस देश की बहुत सारी महिलाओं को लगता है एक आधी आबादी है जिसको ये लगता है कि उनका प्रतिनेदित्व होना चाहिए उनको आरक्षन मिलना चाहिए तो जब मोधी सरकार ने विमिन्स रेजर्वेशन बिल की महिला आरक्षन की बात की तो हम प्रफुलित हो उठे हमें लगा चलो जो काम हमने शुरू किया था जिसकी ओरिजिनल शिल्पकार यूपीय की सरकार श्रीमती सोनिया गांधी थी हमने राजसभा में बिल पारित कराया था अब वो क्रियानवित होगा लेकिन अब पता चला कि मोदी जी की नीती और नियत दोनों में खोट है आज भी महिला आरक्षन पर किंतू परंतू अपितू से पूरा बिल भरा पड़ा है आज भी ये जुमला इसलिए दिया गया क्योंकि अपनी आगामी हार साफ दिख रही है और मोदी जी के स्कोर कार्ड पर निलबटा सन्नाटा है तो महिलाओं को एक जुमला दे दिया गया महिला आरक्षन का लेकिन असलियत इस बिल में साफ हो गई क्योंकि ये बिल साफ तोर से कहता है कि महिला आरक्षन तभी होगा जब पहले जनगरना होगी फिर डिलिमिटेशन होगा और उसके बाद महिला आरक्षन क्रियानवित होगा मतलब दो हजार उन्तिस से पहले महिला आरक्षन संभवी नहीं जिन लोगों को लग रहा था कि दो हजार चौबिस में दस साल सत्ता चलाने के बाद मोदी जी एक काम तो अच्छा कर जाएंगे उनको भी ठग लिया मोदी जी ने आज इस देश की महिलाएं अपने आपको ठगा महसूस कर रही है क्योंकि डिलिमिटेशन, जनगरना होते होते दो हजार उन्तिस तक ही ये संभव हो पाएगा ये जो बिल था, हमारा लाय हुआ बिल राजसभा में 9 मार्च 2010 को पारित हुआ था अगर आपकी नीती और नियत साफ होती तो आप उसी बिल को लोकसभा में लाते बिना कंडिशन के उसको पास कराते और महिला आरक्षन एक रियालिटी बनता लेकिन असलियत ये है कि आपने महिला आरक्षन के नाम पर भी देश की आदी अबादी को एक जुमला थमा दिया बहुत कुछ कहने से जादा एक ही चीज़ कहना चाहती हूँ अगर आपकी नीती साफ है तो आपको फिर से जाकर वही काम करना चाहिए जो हमने किया था किन्तू परंतू अपितू हटाईए महिलाओं के सशक्ती करण की बात कीजिए जो दूर दर्शिता राजीव गांधी जी ने दिखाई आज उसका परिणाम है कि 30 लाक से जादा निर्वाचित लोकल बॉड़ी इलेक्शन्स में 10 लाक से उपर महिलाएं हैं जो दूर दर्शिता और दृर निश्चे सोनिया जी ने और मनमोह सिंग जी ने दिखाया था वो एक बार अगर आप दिखाते तो 2024 के चुनावों में महिलाओं की एक तिहाई भागिदारी होती लेकिन अब जो आपने किया है वो एक इवेंट था वो जुमला था आपको ने सदन में जाना था एक बड़ा इवेंट करना था और बड़े इवेंट को करने के बाद निकला क्या खोदा पहार और निकली चुहिया खोदा पहार और पता चला 2024 में नहीं ये तो 2029 में शायद संबब हो पाएगा अगर आप चाहते तो आप जनगरना 2020 से 2023 के बीच में करा सकते थे सब कुछ हुआ लेकिन जनगरना नहीं हुई फिर भी आपने जनगरना को और डिलिमिटेशन को एक क्राइटीरिया बनाया तो देश की महिलाएं आप से सवाल पूछ रहेंगे कि अपने जुमलों का शिकार आपने इस देश की आधी अबादी को भी बना दिया